नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel genius civil engineering में। दोस्तों आज हम बात करेंगे UTTARAKHAND चिकित्सा सेवा चयन बोर्ड द्वारा अभी कुछ ही मिनट पहले एक विज्ञापन प्रकाशित किया अपनी साइट पे। तो दोस्तों आप अगर हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों तक शेयर जरूर करें। तो दोस्तों आप देख सकते हो आज ही तेरह अगस्त की तारीख है, अभी कुछ ही मिनट पहले जो इनकी साइट है ukmssb.com पे अभी मैंने साइट चेक किया तो वहाँ पे ये नोटिफिकेशन अवेलेबल था, ठीक है। तो आपको पता है दोस्तों ukmssb द्वारा 306 पदों की सीधी भर्ती हेतु चयन हेतु विज्ञापन जारी किया गया। दोस्तों ये भर्ती है technician संवर्ग की परीक्षा 2021, ठीक है। दोस्तों इसमें जो मेन मेन चीज़ है आप ज़रूर इस वीडियो को बिना स्किप करके देखें ताकि आपको सारी इन्फॉर्मेशन इसी वीडियो के माध्यम से मिल जाए। तो दोस्तों हम वीडियो में आप वीडियो को अच्छे से सुनना ताकि आपको फॉर्म भरने में कोई गलती ना हो और आपका फॉर्म कोई रिजेक्ट ना हो, ठीक है। UTTARAKHAND राज्य के अंतर्गत विभिन्न राजकीय मेडिकल कॉलेजों में technician संवर्ग के रिक्त 306 पदों पर सीधी भर्ती द्वारा चयन हेतु विज्ञापन, ठीक है। UTTARAKHAND चिकित्सा सेवा चयन बोर्ड द्वारा UTTARAKHAND राज्य के अंतर्गत विभिन्न राजकीय मेडिकल कॉलेजों में technician संवर्ग के 306 पदों पर सीधी भर्ती चयन है दोस्तों, ठीक है। अब यहाँ पे बात करते हैं, विज्ञापन आपका 13 अगस्त 2021 को आया, ठीक है। आज की डेट में ऑनलाइन जो आपका आप फॉर्म फिलिंग है याद रखना 16 अगस्त यानी कि 16 अगस्त 2021 सोमवार से आप फॉर्म भरना स्टार्ट कर दीजिए, ठीक है। और लास्ट डेट है आपकी 15 सितंबर, यानी कि आपको लगभग लगभग 30 दिन आपको फॉर्म भरने के लिए दिए जा रहे हैं, ठीक है। और आपका जो फीस भरने की लास्ट डेट है वो भी 15 सितंबर 2021 है, बुधवार शाम 5 बजे तक। बाकी यहाँ पे देख सकते हो कौन कौन सी पोस्ट है, एक बार मैं आपको बता देता हूँ। लैब technician की सबसे ज़्यादा पोस्ट है इसमें, ओटी technician, ठीक है, सी एस एस डी, ठीक है, technician, radiotherapy technician, ECG technician, audiometry technician, dental technician, physiotherapy technician, ठीक है, ऑक्यूपेशनल थेरेपी ये वगैरह जितने भी रेडियोग्राफिक्स technician के रिक्त 306 पदों पर ऑनलाइन आवेदन पत्र जारी कर दिए हैं, ठीक है। बाकी दोस्तों आप देख सकते हो नंबर ऑफ पोस्ट में टोटल नंबर ऑफ पोस्ट बताऊंगा तो आप जिस भी कैटेगरी के हो, जनरल से हो तो यहाँ पे जनरल है, ठीक है, एस सी, एस टी और ओ बी सी और ई डब्ल्यू एस वाले, ठीक है, ये हैं। बाकी आप देख सकते हो लैब technician की 104 पोस्ट हैं सबसे ज़्यादा, ओटी technician की 62 हैं, ठीक है, सी एस एस डी के हैं तिरसठ, रेडियोथेरेपी के हैं 5 पोस्ट, ई सी जी के हैं 4 पोस्ट, ठीक है। बाकी ऑडियोमेट्री technician की आपकी 2 पोस्ट हैं और डेंटल technician की 16 पोस्ट हैं और फिजियोथेरेपी की आपकी 6 पोस्ट हैं, ठीक है, ऑक्यूपेशनल की आपकी 8 पोस्ट हैं, ठीक है, रिफ्लेक्शनिस्ट की 2 पोस्ट हैं, रेडियोग्राफिक ग्राफिक्स technician की चौ-, 34 पोस्ट हैं। ये तो टोटल है 304 पोस्ट, ठीक है। इसमें सबसे ज़्यादा लैब technician की पोस्ट हैं जो ये खून की वगैरह जांच करते हैं, इनको बोलते हैं लैब technician, ठीक है।
बाकी बात करते हैं दोस्तों, यहाँ पे जो आरक्षण, आप अपना आरक्षण देख सकते हो, आपकी सामान्य में कितनी है सब कुछ आप देख सकते हो इसमें, ठीक है। जैसे जैसे लैब technician की तो इसमें टोटल जैसे आपकी पोस्ट है कितनी है, आप जो भी आप कैटेगरी के हो उसमें आपकी कितनी पोस्ट है, ठीक है। तो मैं एक चीज़ बता देता हूँ, अगर कोई जनरल का है और लैब technician का है, जनरल बॉयज़, ठीक है, तो यहाँ पे जो लैब technician की पोस्टें बच रही हैं वो लगभग लगभग आपकी यहाँ पे देख सकते हो आप उनतीस पोस्ट बच रही है, ठीक है। हटा सबको हटा उठा के उनतीस पोस्ट बच रही है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो। बाकी आप सारे चीज़ की ये ये तो दोस्तों आप पीडीएफ के माध्यम से पढ़ भी सकते हो। बाकी मैं इंपॉर्टेंट डाटा जो है वो आपके सामने शेयर करूँगा। जैसे यहाँ पर देख सकते हो ग्रेड पे आप देख सकते हो लैब technician का लेवल फाइव का पोस्ट है, यानी कि उनतीस हज़ार दो सौ ग्रेड पे आपका बेसिक ग्रेड पे, ठीक है। और बाकी इसमें लेवल फाइव की, लेवल फोर, लेवल सेवन की, लेवल सेवन की भी पोस्ट है, लेवल सिक्स की भी पोस्ट है, कुछ लेवल फोर की है, फाइव की, सिक्स की और सेवन की भी, ठीक है। और देख सकते हो दोस्तों इसमें आपको आपको बताऊंगा कि इसमें शैक्षणिक अर्हता क्या है। जैसे लैब technician है, इसमें क्या है, अभ्यर्थियों को माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तराखंड से विज्ञान से इंटरमीडिएट परीक्षा या सरकार द्वारा उसके समक्ष मान्यता प्राप्त किसी परीक्षा से उत्तीर्ण होना चाहिए, ठीक है। तो आपको पता है आपका इंटर साइंस से होना चाहिए। इसमें साफ साफ लिखा है अभ्यर्थी को माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तराखंड से विज्ञान से इंटरमीडिएट परीक्षा या सरकार द्वारा उसके समक्ष मान्यता प्राप्त किसी परीक्षा से उत्तीर्ण होना चाहिए, ठीक है। दूसरा है अभ्यर्थियों के पास उत्तराखंड पैरामेडिकल काउंसलिंग में पंजीकरण, यानी कि आपका पंजीकरण अनिवार्य होना चाहिए, ठीक है। और किसी भी संस्थान से लैब टेक्नोलॉजी की डिग्री और डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए। थर्ड नंबर है अभ्यर्थियों के पास उत्तराखंड स्टेट मेडिकल फैकल्टी अथवा उत्तराखंड पैरामेडिकल काउंसलिंग में पंजीकरण का प्रमाण पत्र भी होना चाहिए, ठीक है। अभ्यर्थी के पास राज्य सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त चिकित्सा संस्थान से संबंधित कार्य कम से कम दो वर्ष का अनुभव होना चाहिए। तो आपके पास दो साल का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए अगर आपने कहीं भी सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त कहीं से भी आपने एक्सपीरियंस लिया है, ठीक है। बाकी आप ओटी वाले के भी दोस्तों सेम है, सब कुछ सेम है कि आपका देख लिया आप यहाँ पे आपका पैरामेडिकल काउंसलिंग पंजीकरण में होना चाहिए, आपका उत्तराखंड स्टेट मेडिकल फैकल्टी अथवा उत्तराखंड पैरामेडिकल काउंसलिंग में आपका पंजीकरण होना चाहिए, दो साल का अनुभव होना चाहिए और आपकी इंटरमीडिएट परीक्षा विज्ञान से होनी चाहिए। ऐसे दोस्तों सभी चीज़ के आप अपना अपना पढ़ लीजिए, ठीक है। बाकी मैंने सबको बताया दो साल का एक्सपीरियंस लगभग सभी पोस्ट में है और आपका पंजीकरण अनिवार्य है और ट्वेल्थ आपका ज़रूरी है और आपका जो भी डिग्री डिप्लोमा होना चाहिए उससे रिलेटेड, ठीक है। ये सारी चीज़ में बताने की ज़रूरत नहीं है, आप खुद भी पढ़ सकते हो, नॉर्मल है। यहाँ पर देख सकते हो हर चीज़ का लिखा है। अभ्यर्थी को माध्यमिक शिक्षा ट्वेल्थ होना चाहिए आपके पास, पैरामेडिकल काउंसलिंग में रजिस्ट्रेशन होनी चाहिए आपके पास, ठीक है। और आपके पास उत्तराखंड पैरामेडिकल काउंसलिंग में पंजीकरण का प्रमाण पत्र होना चाहिए, दो साल का एक्सपीरियंस एक्सपीरियंस होना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें जो भी पोस्ट हैं ग्यारह की ग्यारह पोस्ट में ये चीज़ अनिवार्य है, ठीक है। बाकी आपके पास अगर एनसीसी का बी सर्टिफिकेट है तो बढ़िया बात है, अगर नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं इसमें, ठीक है। और इसमें क्या है दोस्तों, अभ्यर्थी का उत्तराखंड स्टेट मेडिकल फैकल्टी अथवा उत्तराखंड पैरामेडिकल काउंसलिंग में ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि का वेद, यानी कि दोस्तों आपको एक चीज़ और बताऊंगा कि जैसे काफ़ी लोगों ने अभी रजिस्ट्रेशन नहीं किया होगा कहाँ, उत्तराखंड स्टेट मेडिकल फैकल्टी में, तो उनको क्या होगा दोस्तों, जो इसकी अंतिम दिनांक है, यानी कि इसकी अंतिम दिनांक अगर 16 सितंबर है तो उससे पहले आपको, ऐसा नहीं कि उसके बाद जाओगे आप, 16 सितंबर से पहले जो इसकी लास्ट डेट है फॉर्म भरने की, उससे पहले आपका पंजीकरण होना ज़रूरी है। दोस्तों उत्तराखंड में अब ये लागू हो रखा है कि आपको कोई भी अगर फॉर्म की लास्ट डेट है उससे पहले आपके सारे डॉक्यूमेंट वैलिड होने चाहिए और बने होने चाहिए। ऐसा नहीं कि आप फॉर्म भर दे रहे और फॉर्म की डेट भी चले गए, उसके दो तीन महीने बाद पंजीकरण कर रहे हो, वो नहीं चलेगा दोस्तों। आपका बाद में क्या होगा, अगर आपका सिलेक्शन भी होगा तो आप रिजेक्टेड हो जाओगे। तो ये बात आप ध्यान रखना अच्छे से कि आपका जो भी पंजीकरण प्रमाण पत्र है वो आपकी अंतिम तिथि से पहले वैध होना चाहिए, यानी कि वैलिड होना चाहिए, ठीक है। तो छठवां नंबर आपका क्लियर हो गया। सातवां नंबर आपका आयु की गणना आपकी एक जुलाई 2021 से होगी, यानी कि आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है, डेट ऑफ बर्थ है दोस्तों, ठीक है, आपकी जो आयु है इस फॉर्म इस फॉर्म को भरने के लिए उसका आपकी आयु 18 से 42 वर्ष होनी चाहिए। वो कब कब से काउंट होगी, एक जुलाई 2021। अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ एक जुलाई 2021 तक 18 से प्लस हो गई तो आप इस फॉर्म को भर सकते हो, और 42 से कम है तो आप इस फॉर्म को भर सकते हो, अन्यथा नहीं, ठीक है। अगली बात करते हैं पर उत्तराखंड राज्य के अनुसूचित जनजाति अनुसूचित जनजाति यानी कि एस सी एस टी को राज्य सरकार द्वारा समय समय पर अधिसूचित किया जाए को उस तरह आयु सीमा उतने वर्ष तक अधिक होगी जितने नियमों पर, ठीक है। तो एस सी एस टी का जो रिजर्वेशन होता है एज में भी उनको छूट मिलती है कुछ, ठीक है। बाकी इसमें एक चीज़ और लिखा है, समूह गा के पद समूह गा के पदों पर चयन वर्ष इक्कीस बाईस के संगत सेवा नियमावली पर उल्लिखित अधिकतम आयु वर्ष में एक वर्ष की छूट प्रदान की गई, यानी कि आपको अगर आपकी एज अगर बयालीस से तैंतालीस भी हो गई है, क्योंकि आपको पता है कोविड नाइन्टीन की वजह से सरकार ने गाइडलाइन जारी की थी कि आपको एक वर्ष की छूट मिली जाएगी इन फॉर्मों को भरने में, ठीक है। बाकी इसमें क्या लिखा है दोस्तों, उत्तराखंड एक चीज़ और बता देता हूँ, काफ़ी लोगों को कमेंट आते हैं कि हम अदर स्टेट वाले फॉर्म भर सकते हैं, तो आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगा, यहाँ पे आप पढ़ सकते हो अच्छे से आठवें नंबर पे, उत्तराखंड लोक सेवा आयोग के परिधि के अंतर्गत तथा लोक सेवा आयोग की परिधि के बाहर समूह गा के सीधी भर्ती के पदों पर भर्ती हेतु आवेदन करने के लिए वही अभ्यर्थी पात्र, पात्र होगा जिसने अपनी हाई स्कूल एवं इंटरमीडिएट अथवा इसके समकक्ष स्तर की शिक्षा उत्तराखंड राज्य स्थित मान्यता प्राप्त संस्थानों से उत्तीर्ण की हो। यानी कि अदर स्टेट वाला फॉर्म वही भर सकता है अगर किसी ने टेंथ यहाँ से किया हो या ट्वेल्थ यहाँ से किया हो या उसने डिग्री उससे रिलेटेड जो आपके फॉर्म आ रखे हैं उसकी डिग्री आपने या डिप्लोमा आपने उत्तराखंड से की हो तभी आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हो, अन्यथा कोई नहीं कर सकता, यानी कि बाहर वाला नहीं कर सकता, ओनली उत्तराखंड वाले इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। बाकी दोस्तों इसमें एक और चीज़ इंपॉर्टेंट चीज़ बता देता हूँ आपको, जो इम्पोर्टेंट, बाकी ये तो कुछ है नहीं आपके काम की चीज़ इतनी। यहाँ पे जैसे इसमें क्या लिखा है दोस्तों, आपका सिलेक्शन, सिलेक्शन कैसा होगा, सिलेक्शन कैसा होगा, ठीक है, ये इंटरव्यू होगा या पेपर होगा, आपको सब चीज़ बता देता हूँ मैं, ठीक है। इसमें क्या लिखा है, चयन के लिए लिखित परीक्षा 100 अंकों की तकनीकी विषय। आप एक चीज़ पॉइंट या नोट करना, तकनीकी विषय यानी कि जो आपका सब्जेक्ट है, आपका अगर जो भी लैब असिस्टेंट का है, ठीक है, लैब वाला आपका है तो लैब के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, यानी कि आपके जीके जीएस वगैरह कुछ नहीं पूछा जाएगा। जो भी आपका रेडियोलॉजिस्ट है तो उसी से रिलेटेड आपके 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। जो भी आपका ब्रांच है, जो भी आपका ट्रेड है, जो भी आपका जिससे भी आपने डिग्री की है, ठीक है, तो आपका उसी से 100 नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा और one by fourth negative marking होगी। अगर आप 4 क्वेश्चन गलत करते हो तो आपका 1 नंबर कट जाएगा। ये आप ध्यान रखना, इसमें लिखा है साफ साफ कि संबंधित वस्तुनिष्ठ प्रकार की ऑब्जेक्टिव होगी तकनीकी विषय, यानी कि जो आपका सब्जेक्ट है उसी से रिलेटेड आपका पेपर होगा, ठीक है। दूसरा नंबर क्या है, लिखित परीक्षा की प्रश्न बुकलेट परीक्षा के पश्चात अभ्यर्थियों के साथ ले जाने की अनुमति होगी, यानी कि आपको पेपर घर के लिए दिया जाएगा पेपर के बाद, ठीक है। आंसर शीट की कार्बन प्रति के डुप्लीकेट में होगी और डुप्लीकेट आपको डुप्लीकेट एक कॉपी भी दी जाएगी आंसर शीट, ताकि आप आंसर शीट आने पे उसमें मिलान कर सको, ठीक है। आंसर की आपकी W W dot U K dot U K M S S B dot U R G पर प्रदर्शित की जाएगी जिस दिन आएगी। मैं आपको अपने टेलीग्राम ग्रुप जो है जीनियस सिविल इंजीनियरिंग उस पर आपको सेंड कर दूंगा, ठीक है। बाकी दोस्तों आपको एक चीज़ और ध्यान रखना है, अगर आप जनरल कैटेगरी हो या ओबीसी से हो आपको 45% नंबर लाने जरूरी, यानी कि 45 नंबर आपको जनरल ओबीसी को लाना ज़रूरी है, ठीक है। बाकी जो हैं एससी एसटी उनके लिए 35 नंबर लाना ज़रूरी है, उसके बाद मेरिट लगती है, ठीक है। बाकी आपको जो क्वेश्चन मिलेगा, क्वेश्चन पेपर मिलेगा आपको बाईलैंग्वेज में मिलेगा, हिंदी और इंग्लिश में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। बाकी इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ और क्या है, और आपको चीज़ बता देता हूँ जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ है। अब दोस्तों आपको अप्लाई कैसे करना है फॉर्म, आप क्या करोगे, गूगल में जाके W W dot U K M S S B dot O R G में डालोगे, ठीक है, जाओगे। उसके बाद आप अप्लाई, अप्लाई नाउ पे करोगे। उसके बाद यहाँ पे आपको सब कुछ ये पढ़ सकते हो आप कि क्लिक here continue पर क्लिक करें, उसके बाद इस पे जो सब कुछ इसमें लिख रखा है, तो आप इस पीडीएफ को पढ़ सकते हो, ठीक है। कैसे कैसे करना है मैं बता दूंगा, पर ये वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है।
अब दोस्तों आपको ऑनलाइन जैसे फॉर्म भरना है, उसके लिए आपको पहला स्टेप रजिस्ट्रेशन करना है। सबसे पहले रजिस्ट्रेशन कर रहा है, उसका सेकंड स्टेप है एप्लीकेशन आपको सबमिशन करना है, ठीक है, सबमिट करना है। उसके बाद आपको फीस लगानी है, ठीक है, ये आपकी प्रक्रिया है। और बाकी आपको बता देता हूँ दोस्तों, आप एक बार अच्छे से देखना, जब आप फॉर्म भर रहे हो तो आपकी जो फॉर्म की जो आपका पचास के बी से कम होना चाहिए, पचास के बी से कम होना चाहिए, ठीक है। और आपका स्कैन की जो भी आपकी फ़ोटो और साइन है, दोनों पचास के बी से कम होना चाहिए, इसलिए इस बात का भी ध्यान रखना आप, ठीक है। और दोस्तों और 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 यहाँ पे जो आपकी फ़ीस होगी, आपकी net banking, debit card, credit card दोनों से हो सकती है, ठीक है। अब दोस्तों आप फीस की बारी आती है, ठीक है। फीस कितनी होगी? फीस आपको पता है सामान्य की तीन सौ होती है, बाकी की बाकी तीन सौ जनरल की, ओबीसी की तीन सौ होती है, बाकी E W S, S C, S T जो भी जितने भी होते हैं दिव्यांग, उनकी डेढ़ सौ रुपये फीस है। तो ग्रुप सी में लगभग तीन सौ रुपये फीस होती है, जनरल ओबीसी के बाकी जितने भी है उनकी डेढ़ सौ होते हैं, ठीक है। और इसमें इंपॉर्टेंट बात है दोस्तों, और चीज़ मैं आपको अगर इम्पोर्टेंट है कुछ मैं आपको बता देता हूँ। इसमें सिलेबस दिया है दोस्तों, एक बार आप सिलेबस देख लीजिए दोस्तों। आपका छोटा सी सिलेबस है अकॉर्डिंग टू मी, क्योंकि मतलब इतना बड़ा नहीं, हिंदी नहीं है, इंग्लिश नहीं है, काफ़ी चीज़ नहीं है, जीके नहीं है, तो आपका सबसे बढ़िया होगा दोस्तों। ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, गोल्डन चांस है दोस्तों कि आपको यहाँ पे सिलेक्शन मिल जाएगा, क्योंकि दोस्तों काफ़ी पोस्ट है मतलब देखने को। वैसे दोस्तों आपको पता है कि काफ़ी टाइम, लंबे टाइम बाद आ रही है, क्योंकि काफ़ी लोग इसमें जॉब करते हैं, पर जो पढ़ाई भी कर रहा है साथ साथ में उसके लिए गोल्डन चांस है, ठीक है। तो जनरल इसमें आपके सब्जेक्ट है, जो भी आपके सब्जेक्ट हैं, ठीक है, ये आप पढ़ सकते हो। ज़्यादा एक दो तीन चार पाँच सात आठ टॉपिक है या सब्जेक्ट है, तो आप इनको पढ़ सकते हो, ठीक है। जो भी आप देख सकते हो पूरा सिलेबस दिखा है। तो याद रखना दोस्तों, मैंने कहा है लास्ट में कि जी के जी एस वगैरह कुछ नहीं आएगा, इसमें ओनली आएगा टेक्निकल सब्जेक्ट, ठीक है। ये आपका ये है दोस्तों, ये यहाँ पे क्या है दोस्तों, ये एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है, ठीक है। एक्सपीरियंस जैसे इसमें आप नाम नूम भर के आप एक्सपीरियंस का सर्टिफिकेट इससे भी बना सकते हो, इसमें साफ साफ लिखा है, ठीक है। आप जहाँ भी, अगर आप जहाँ भी अभी जॉब पे हो, कहीं भी हो, तो वहाँ आप दो साल का, अगर आपको दो साल हो गए तो दो साल का एक्सपीरियंस बना सकते हो। और वही लोग इस फॉर्म को भर सकते हो जिसके पास दो साल का एक्सपीरियंस है, वही इस फॉर्म को भर सकते हो, अन्यथा कोई नहीं। तो दोस्तों धन्यवाद आपका बहुत बहुत इस वीडियो को। दोस्तों आप जो भी ये लैब टेक्नीशियन हैं, जितने भी आपके दोस्त हैं, काफ़ी हैं उत्तराखंड में जो टेक्नीशियन की जॉब में हैं, ये तैयारी कर रहे हैं, तो उन सभी को मैं बताना चाहूँगा इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें और अपने दोस्तों तक। अगर कोई भी आपको डाउट लगते हैं फॉर्म भरने में तो आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए, मैं आपके सारे रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा। तो धन्यवाद दोस्तों बहुत बहुत आपका।